Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Reliance Home Finance की ओर से जून क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं फाइनेंशियल रिजल्ट्स में और करोड़ में नंबर्स दिए गए हैं। इनकम कंपनी का है ट्वेल्व लैक्स का, जबकि पिछले क्वार्टर में सेवेंटी एट करोड़ था और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में नाइन्टी थ्री पॉइंट सेवन करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter year on year में बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। मतलब कंपनी का इस बार कोई भी इनकम वगैरह जनरेट नहीं किया है, लेकिन एक्सपेंसेस कंपनी का finance cost, employ benefit expenses, impairment on financial instrument, depreciation amortisation expense और अदर एक्सपेंसेस, इन सभी को ऐड करके जो एक्सपेंस हुआ है सिक्स पॉइंट फाइव करोड़ का यहाँ पे जो सो ऐड किया गया। मतलब कि एक्सपेंस नहीं हुआ बल्कि ऐड किया गया क्योंकि अदर एक्सपेंसेस में ऐड हुआ है। जिसके बाद यहाँ पे सिक्स करोड़ का यहाँ पे ऐड है। पिछले क्वार्टर में नाइन्टी एट हंड्रेड एटीन करोड़ का एक्सपेंसेस ऐड किया गया था, जबकि जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में टू हंड्रेड नाइन्टी सेवन करोड़ का एक्सपेंस चार्ज किया गया था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में देख सकते हैं यहाँ पे डा, डाउन है, ईयर ऑन ईयर में भी देख सकते हैं इंक्रीज हुआ है। जिसके बाद यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट है सिक्स पॉइंट फोर करोड़ का। पिछले क्वार्टर में नाइन्टी सिक्स हंड्रेड नाइनटीन करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में टू हंड्रेड थ्री करोड़ का लॉसेस था, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत बड़ी गिरावट है। ईयर ऑन ईयर में बहुत ही तेज़ी से रिकवर किया है। लेकिन कंपनी को पिछले क्वार्टर में डेफर्ड टैक्स में थर्टी सिक्स हंड्रेड फोर्टी सेवन करोड़ का चार्ज लगा था। जिसके बाद यहाँ पे कंपनी और प्लस कंपनी को टू हंड्रेड सेवेंटी सेवन करोड़ के एक्सेप्शनल आइटम्स में चार्ज लगा था। जिसके बाद यहाँ पे कंपनी को जो नेट प्रॉफिट निकल के आया सिक्स पॉइंट फोर करोड़ का, पिछले क्वार्टर में फिफ्टी नाइन हंड्रेड सेवेंटी टू करोड़ का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में one hundred thirty nine point eight crore का लॉस था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत बड़ी फॉल है, ईयर ऑन ईयर में रिकवर किया है। EPS zero point one three rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में रिकवर करता हुआ देखने को मिल रहा है। तो कंपनी का यहाँ पे जो रिजल्ट आया है बहुत ही वीक रिजल्ट देखने को मिला, उतना अच्छा रिजल्ट कंपनी पेश नहीं कर पाई है जितना एक्सपेक्ट किया जा रहा था। तो अब हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.